सब्सक्राइब करेंगे और मैं आपको बताने वाला हूं पूरा प्लैन कि अपने मैथमेटिक्स के एक्जाम को कैसे डील करने वाले हैं क्या कि इंपरेंट चीजे अपने पढ़ेंगे क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है यही दो चीजे मैं आपको इस पूरे वीडियो में बताने वाला हूं क्योंकि एक्जाम का टार्गेट रहने वाला है है गर अपने हैं यहां एक सब्सक्रीट फार्ट करते हैं दो चीजए दो चीज़ें सबसे इंस इंपуждर प्रेक्टिस करएं कि क्योंकि प्रेक्टिस ही आपको करना क्या है आपको mathematics की practice करनी और आपको अखेले नहीं करनी अनिरुद्वालिया आपकी practice करवाएगा आपको बताएगा क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है कब पढ़ना है और अनिरुद्वालिया आपको पढ़ने कितना पढ़ने वाला है वो सब चीजे भी इस वीडि सब को पसंद आ रहा होगा ठीक है बहुत सारे बच्चों के रिक्वेस्ट आई थी सर कि सर जेई में का भी कुछ बताईए तो नेक्स्ट वीडियो आपको जेई में के लिए वीडियो स्टार्ट कर रहा हूं ठीक है तो यह बात सुनके आपके चेहरे पर स्माइल आ जानी चाह है और में नहीं चाहता कि किसी भी वच्चे अच्जाम में और मैं आपप पूरा कार ने वाल को थ्प्र ब सर गयें में और सबसे पहले इएं कि इस वीडियो में में आपको पूरा कोस लान बता लेता हूं देखो, कुछ previous years के questions को मैंने analyze किया है, papers को analyze करते हुए, इक चीजों को मैंने, एक conclusion पे मैं आया हूँ, देखो, NCRT questions, जो NCRT के questions है mathematics के लिए बहुत, बहुत important है, इसको आप ignore करी नहीं सकते, second important thing है, previous year questions, देखो, previous year questions करने के बाद आपको पता क्या लगेगा, आपको ये पता बिना रहे कि भाईया, क्या NCRT questions करने से मैं 100 marks ला सकता हूँ, तो आपको सुनके शायद थोड़ा सा जीब लगे, बड़ इसका answer no है, आप खाली NCRTs book को solve करके, mathematics में 100 score नहीं कर सकते, क्योंकि trend change हो चुका है, चीजे कुछ अच्छे level की problems डाली जाती है, ताकि देखो CBSC उमी करेंगे, तो सबसे third important चीज का है कि some extra level high questions, देखो आपको इस चीज में, आपको इस चीज के लिए कोई tension नहीं करनी है, कि सर वो high level extra questions क्या होते हैं, मैं इनकी side by side आपको जो questions पूछे जाते हैं, देखो कुछ questions competitive exams वाले पूछे जाते हैं board में, एक से दो questions पक्का मिलेंगे, यह बात सुनके शायद आपको थोड़ा जीब लगे, बट यह fact है, ठीक है, बट आपको primarily किस चीज पर focus करना है, आपको primarily इन दोनों चीज पर focus करना है, NCRT questions प्लस previous year questions, ठीक है, अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आपको करना है, अभी मैं आपको बता हूँगा कि how Anir score किया जा सकता है, खाली NCRT questions करने से आप 100 marks score नहीं कर पाएंगे, previous year questions करने से आपको फायदा क्या होगा, previous year questions करने से आपको एक trend पता लगेगा कि कि किस level का paper पूछा जाता है, ठीक है, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, बिल्कुल भी डरा नहीं रहा हूँ कि match का paper बहुत tough आने वाला है, या बहुत easy आने वाला है, या moderate आने वाला है, मैं आपको जो भी मैंने previous year papers को analyze किया है, जो मेरा experience रहा है, teaching experience रहा है, उनके बहाफ पे आपको चीजों को बताया जा रहा है, ठीक है, तो ये high level, extra level जो questions है, ये आपको 100 marks दिलाने में score करेंगे, पास तो आप सब भी तो अच्छा करना है यार, पास होने से आज के time में जिंदी की नहीं चलती है, क्योंकि competition का time है, बहुत बढ़ा time है, ठीक है, तो ये सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको देखो या तो आज से लग जाना, ये भी आज से पढ़ने का मन नहीं है, तो आज का दिन rest ले पागल जैसे काम क्यों करते हो, side by side करता रहो ना, थोड़ा थोड़ा करते हो, 20 से 30 questions होते है, 100 marks का वेपर होते है, 3 गंडे का वेपर होते है, सबको पता है, करना आपको कुछ नहीं है, daily थोड़े थोड़े previous year questions करने है, क्योंकि छुट्टी बहुत है, और बहुत अच्छा score किया जा सकता है, जो कमिया physics के exam में रही है, किसी बच्चे का physics का exam बिगड़ा है, तो maths के exam में अच्छा score करके, वो अपने overall score को बहुत अच्छा कर सकता है, ठीक है, और once again, extra level, high level, जो important questions, जो competitive वाले questions है, जो board में पूछ जाते हैं, एक से दो questions आना fix है, तो उनकी भी मैं separate त आपको करना क्या है, आपको just video में comment करके मेरे को ये बताना है, कि सर मेरे को ये वाला chapter बढ़ा दो, सर मेरे को ये वाला chapter बढ़ा दो, अब मैं क्या करूँगा, आज आप सारे comments कर दीजिए, मैं पूरी राद को, जितने बचे तक आपके comments आएंगे, मैं उनको analyze करूँगा, उनके data को collect करूँगा, और उनके basis पे, जो जो chapters demanding रहेंगे, उन उन पे videos बनाऊँगा, daily basis पे, daily minimum 2 videos आपको मिल जाएंगी, videos को साइच छोटे रखेंगे, 15-20 मिनट का ही रखेंगे, बहुत बड़ी बड़ी वीडियो नहीं बनाऊँगा, क्योंकि आपको भी बोरियोत हो जा मैं आपको उन-उन chapters पे important questions की बहुत सारी practice करवाने वाला हूँ, ताकि exam में कोई ऐसा question ना रह जाए, कि sir ने तो ये करवाया है, ये मैं कैसे करूँगा, ये मैं कैसे करूँगी, ठीक है mathematics आपको मैंने पहली बता दिया, it is all about practice, जितना practice करोगे, उतना अच्छा score करोगे, ठ करना कुछ नहीं, आपको अपने इसी वीडियो के नीचे कमेंट करके बताना है, कि sir इस chapter वीडियो बनाओ, इस chapter वीडियो बनाओ, मैं उसी chapter पे आप लोगों के लिए बहुत सारी वीडियो बना दूँगा, ठीक है, तो सारी बाते हो चुके है, plan सबका ready हो गया है, target रहेग दिन हो या रात हो, मैंनत करता हूँ, ताकि आप लोगों को वीडियो ज्यादा से ज्यादा मिल सकें, तो आपका इतना फर्ज बनता है कि वीडियो को लाइक करें, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेशन प्रोवाइड करता है, और प्लीज लाइक करें, और कमेंट करके, द पताने में उन-उन टॉपिक्स पे आप लोगों के लिए वीडियो बना दूँगा, ताकि किसी वी बच्चों को कोई दिक्कत नहीं आए, इंपोर्टन चीज आपको पता लगए, NCRT क्योशन करना स्टार्ट कर दो, प्रिवियस यर क्योशन करो, एक्स्रा लेवल, हाई ले प्रिविडियो बना दूदा, रहे है, और वीडियो को लाइक करें, और चैनल सब्सक्राइब कर देए, और नोटिफिकेशन बटन का प्रेस कर दे, क्योंकि जब भी वीडियो आएंगी, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी, तो आपको पता लग जाएगा, कि अन्यि मुझे नजर आ दिया मैंत हम अपनी साइट से पूरी कर रहे हैं अपनी जीजान लगा दे रहे हैं ताकि बच्चों को अच्छे लेवल का कंटेंट सब को लोगों तक पहुँच सके सब अपने बोर्ड एक्जाम में सब अपने अच्छा स्कोर कर सकें तो उम्मीद है सब बच प्रेटिस पेपर्स करने यानि प्रीवेस यर क्योश्शन साप कर सकते हो हाई लेवल के टेंशन नहीं करना क्योंकि मैं आप लोगों को बता दूंगा कैसे करने हैं क्या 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 पूश्चन पूछ जाते हैं उन सब चीजों को मैं अलग सेपरेट वीडियो बनाता रहूं तक तक God bless you all, keep studying